अस्सालामु अलेकुम, वेलकम टू स्टूरेंट ट्यूब आज की इस लेक्चर में हम बात करेंगे चेप्टर नबर 5, Factorization, HCF and Square Roots, Exercise 5.8 कुस्चन है, Find the HCF of the following polynomials by factor method बहुती ज़्यादा सिंपल है, आज इसका कुस्चन नमबर 3 है कुस्चन नमबर 3 में हमाँ पास X3-Y3 और X4-Y4 बहुती ज़्यादा सिंपल है, इस पे formula apply होगा X3-Y3 जो यह equal होता है, X-Y और X2-Y2 चिक है और X4-Y4 है तो इस पे formula apply होगा तो यह हो जाएगा X2-Y2 और X2-Y2 और X2-Y2 हो सकता है क्योंकि यह आप X2-Y2 है तो यह X-Y और X-Y हो जाएगा और X2-Y2 यह तरहां से आ जाएगा तो जो HCF है वो होता है जो के दोनों में common हो तो HCF अब जो नीचे वाली रह है वो यह वाली count होगी और उपर वाली यह ठीक है तो नीचे वाली में जो है X-Y है उपर वाली में भी X-Y है बाकी इसके रहावा उपर और नीचे कोई भी सेम नहीं है तो HCF जो है वो हमारा है X-Y आंसर तो यह था हमारा आज का question बहुती जादा simple और easy उमीद करती हैं आपको अच्छे समझ आया होगा मज़ीद questions के लिए में चैनल को कर दें सबस्क्राइब साथ ही अपने classmates and friends से share भी जरूर करें मिलते हैं next video में तब तक के लिए अल्ला हाफेज